दोस्तो बिग बॉस सीजन 15 के लाइफ इड में इस समय गर के अंदर एक नए दिन की सुरुआत हो चुकी है यानि कि दोस्तो बिग बॉस ने सुबे का वेक अप सौंग बजा कर घर वालों को उठने की चेताउनी देडा ली है लेकिन दोस्तो बिग बॉस सीजन 15 में आज ऐसा पहली बार हुआ है जब बिग बॉस के घर में सुबे का जो वेक अप सौंग है वो केवल एक ही बार बजाया गया है हमेशा दोस्तो 5-7 बार गाने को रिपीट किया जाता था तब जाकर घर वाले अपने नीन से जागते थे लेकिन न जाने क्यों बिग बॉस आज घर वालों के साथ कुछ ऐसा कांट करने वाले हैं जिसकी वज़े से सुवे होते ही बिग बॉस ने केवल एक बार वेक अप सौंग बजाया है अब चहे घर वाले उठे या ना उठे आपको बता दे कि आज किसी भी कंटेस्टेंट ने वेक अप सौंग पर डांस नहीं किया जिसका साफ मतलब है कि आज बिग बॉस गर्वालों को कोई ना कोई बड़ा दंद देने वाले हैं या फिर हो सकता है कि आज घर के अंदर एक्शन रखा जाए क्योंकि दोस्टो आप फिनाले को केवल दू ही हफ़ते बाकी बचे हैं और आज हो सकता है कि बिग बॉस किसील किसी कंटेस्टेंट को घर से बेगर होने का रास्ता दिखा दे वहीं दोस्तों इस समय बात की जाए कि कौन कौन से कंटेस्टेंट उठे हैं तो आपको बता दे कि घर के अंदर के ओल परतिक से एसपाल टेज़े सिर्परकास और राखी साउंट ये तीन ही कंटेस्टेंट अपने नीन से जागे हैं और तीनों काफी हैरान है कि आखिर बिग बॉस ने किवल एक ही बार ये गाना क्यों बजाया है अब इस गाने की पीछे क्या मैसेज है और क्या हिंट है ये तो घर वाले या बिग बॉस ली जाने लेकिन दोस्तो इतना तो ते है कि आज घर के अंदर कुछ बड़ा कांड होने वाला है फिलाल दोस्तो आपको क्या लगता है आज क्या हो सकता है कमेंट करके अपने राइज जरूर बताइए वीडियो पसंद आये तो लाइक जरूर करें और बिग बॉस की खबर सबसे पहले जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें